नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali. आपका स्वागत अभिनंदन मेरे इस चैनल खेल ग्रह का में। हम बात कर रहे हैं राशिफल September- 2019 की। यह मासिक राशिफल है जो कि आपकी राशि के अनुसार है, मून साइन पर आधारित है। VRASH rashi के व्यक्तियों के लिए इस माह के आरंभ में ही राशि से सेकंड हाउस में राहु है जो कि उच्च राशि के हैं। राशि से फोर्थ हाउस में सूर्य, मंगल, बुध और शुक्र सभी एक साथ में विराजमान हैं। राशि से सेवंथ हाउस में बृहस्पति है जो कि 11 अगस्त 2019 को मार्गी हो चुके हैं। राशि से एट्थ हाउस में शनि और केतु विराजमान है, अर्थात शनि का ढैया चल रहा है। 18 September- 2019 को शनि मार्गी हो जाएंगे, तब आपको इंप्रूवमेंट मिलेगा, राहत मिलेगी। तो सबसे पहले बात गेन और वेल्थ की। तो राशि से सेवंथ हाउस में जो बृहस्पति है वह शुभ है और उसकी दृष्टि कुंडली में ट्वेल्थ हाउस पर है। मंगल की दृष्टि भी कुंडली में ट्वेल्थ हाउस पर है जो कि व्यापार के मालिक है, साझेदार के मालिक है, साथ ही साथ खर्च के भी स्वामी है। तो बृहस्पति की जहां पर दृष्टि होगी वहां इंप्रूवमेंट होगा, अतः जो आमदनी है, आमदनी आपकी इंप्रूवमेंट की स्टेज पर आएगी, आमदनी इजीली होगी और बृहस्पति के मार्गी होने से इनकम के रिसोर्सेज और बढ़ेंगे। अर्थात जो इनकम आपकी है उसके लिए आप और रिसोर्सेज पैदा कर सकते हैं, चाहे वो पार्ट टाइम करके, चाहे वो इन्वेस्टमेंट करके, चाहे वो और कोई एग्रीमेंट करके, कोई न कोई टारगेट अचीव करके या और कोई जॉब हासिल करके। अच्छा, जो जॉब आप कर रहे हैं उसमें अगर आपको बेटर जॉब मिलती है तो भी आपकी फाइनेंशियल इंप्रूवमेंट होगी। तो यदि आप जो जो VRASH rashi के व्यक्ति हैं, जॉब चेंज करना चाहते हैं, स्विच ओवर करना चाहते हैं, तो आपको सितंबर माह में ट्राई करनी चाहिए। यहाँ पर आपको इम्प्रूवमेंट हासिल होगा, अर्थात जॉब चेंज होने के योग हैं। वेल्थ की जहाँ तक बात करें, शनि की सेकंड हाउस पर पूर्ण दृष्टि है। 18 September- 2019 को ज्यों ही शनि मार्गी होगा, संपत्ति से संबंधित जो समस्याएं हैं, इन्वेस्टमेंट से संबंधित जो समस्याएं हैं, उनमें आपको राहत मिलेगी। अर्थात कोई भी संपत्ति के मामले आपके चल रहे हैं, ससुराल से संबंध बिगड़े हुए हैं, उसमें भी आपको इम्प्रूवमेंट महसूस होगी, उसमें भी राहत आ, आपको मिलेगी। कोई उनको एडजस्टमेंट हो जाएगा, कोई उनको सेटलमेंट हो जाएगा, जो बात बिगड़ी थी वो बात वापस बन जाएगी, संवर जाएगी। शनि की तीसरी दृष्टि कुंडली में इलेवन कुंडली में टेंथ हाउस पर है और वहीं शनि की दसवीं दृष्टि कुंडली में फिफ्थ हाउस पर है। इसलिए जहाँ तक बुद्धि की बात है और जहाँ तक कैरियर की बात है, और सेकंड हाउस धन और संपत्ति का है, खानदान का, कुटुंब का, ससुराल का है, आपकी मेंटल स्ट्रेंथ का है, शनि वहाँ पर जो नेगेटिविटी दे रहा है 18 September से मार्गी होने से आपको राहत मिलेगी, क्योंकि जब शनि वक्री होंगे तो अति क्रूर स्थिति में आपके मामले बिगाड़ेंगे।
तो यहाँ पर सेकंड हाउस जो फाइनेंशियल स्ट्रेंथ का है, वेल्थ का है, उसमें आपको सावधानी जरूर रखनी है। अर्थात कमोडिटी में, इन्वेस्टमेंट में, शेयर में यदि आप ट्राई करते हैं, काम करते हैं, तो सोच समझ करके आपने इन्वेस्टमेंट करना है, क्योंकि गेन की स्थिति तो बहुत अच्छी है, लेकिन वो गेन आपकी प्रॉपर्टी में कन्वर्ट हो जाएगा, इसके बारे में क्वेश्चन मार्क है, संशय है। आइए अब बात करते हैं फोर्थ हाउस की। फोर्थ हाउस का अर्थ सुख है। सुख कौन सा? सुख वो है जो हृदय से महसूस हो। अर्थात घर में सारा दिन काम करके जब आ, आप आते हैं, मेहनत करके घर में आते हैं, चाहे वो कोई पशु पक्षी हो, चाहे वो मनुष्य हो, अपने घर में, अपने नीड में, अपने घोंसले में इसीलिए आता है वो अपने घर, अपने सुख की तलाश में, अपने बच्चों के साथ में वो पल गुजारना चाहता है, वो सुख देखना चाहता है, और वो अपना सुख, पर्सनल सुख भी है। इसलिए कहा जाता है सुख की नींद सो रहे हैं, चैन की बंसी बजा रहे हैं। वो इसीलिए है कि आप व्यक्ति अपने घर में सुख से रह रहा है, अपनों के साथ में सेफ महसूस कर रहा है, अपने के साथ में स्नेह अपनत्व पा रहा है, जहाँ की उसके माता पिता हैं, जहाँ के उनके बच्चे हैं, जहाँ जहाँ छोटे भाई बहन हैं और जहाँ पत्नी है, जहाँ घर संसार है। इसलिए सुख को सबसे महत्वपूर्ण बोला गया है। सुख आपको शरीर का सुख भी है, सुख भवन का सुख भी है, सुख माता का सुख भी है, सुख बच्चों का भी है। जो आप कल्पना करें सुख की, जिस शब्द के पीछे सुख आता है वो फोर्थ हाउस से जोड़ा जा सकता है, वो हृदय से जोड़ा जा सकता है। तो फोर्थ हाउस में सूर्य, बुध, शुक्र और मंगल चारों ग्रह विराजमान हैं, जिसमें सबसे पहले एक ग्रह निकलेगा, वो है शुक्र। 9 सितंबर 2019 को शुक्र अपनी नीच राशि में प्रवेश कर जाएंगे। राशि से फोर्थ शुक्र को अच्छा माना जाता है, राशि से फोर्थ बुध को भी अच्छा माना जाता है, और बुध भी एक दिन बाद ही यहाँ से आगे बढ़ जाएंगे, अर्थात अपनी उच्च राशि में आ जाएंगे। तो उसके बाद में बचेंगे दो ग्रह, जहाँ पर कि सूर्य अपनी स्वराशि का है और मंगल उनका मित्र है, वो भी राशि से फोर्थ है। राशि से फोर्थ मंगल मेंटली हैरेस करता है, व्यक्ति को टॉर्चर करता है, व्यक्ति को परेशान करता है, लेकिन सुख से सुख भाव को देखता है, इसलिए वहां पर भी कुछ न कुछ समस्याएं करेगा। अर्थात मंगल का काम है क्रोध, आवेश, गुस्सा, जिद, एग्रेशन, ये सब कुछ जो है वो मंगल के अंदर है। मंगल को ग्रहों का सेनापति कहा गया है। तो सेनापति क्या काम करेगा? सेनापति ऑर्डर देगा। सेनापति को अपने हिसाब से काम चाहिए, इसलिए घर में डिसिप्लिन वाला माहौल बनेगा। वो अपना गुस्सा दिखलाएंगे अपने परिवार पर, अपने जीवन साथी पर। तो फोर्थ हाउस जहां तक कि ये समय है 17 सितंबर तक का, वो आपने सावधानी से गुजारना है, क्योंकि सूर्य जो ही अगली राशि में प्रवेश कर जाएंगे आपको राहत मिलेगी। और साथ ही साथ मंगल भी 24 सितंबर को, 24 सितंबर को यहाँ से निकल जाएंगे, तब आप और ज़्यादा राहत की सांस ले सकते हैं। लेकिन सब मिला करके ये जो टाइम पीरियड है ये आपको माता पिता के स्वास्थ्य को लेकर के ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि 17 सितंबर को सूर्य अगली राशि में प्रवेश कर जाएंगे, बुध की राशि में चले जाएंगे, तो जहाँ पर कि टेंथ हाउस है वहाँ से षडाष्टक करेंगे, और यों भी शनि और सूर्य आपस में विरोधी है।
मंगल और शनि भी विरोधी है, जो मंगल चेंज हो जाएंगे वो भी शनि से षडाष्टक करेंगे और शनि के भाव पर दृष्टिपात भी करेंगे। तो सुख के मामले में आपको एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, आपको ध्यान रखना पड़ेगा। यह आप विचार करके रखिए और अपने माता पिता के स्वास्थ्य, जो घर के आपके बुजुर्ग हैं, उन पर ध्यान रखना आपको आवश्यक है। सब मिला करके घरेलू परिस्थितियां आपके नियंत्रण में रहेगी, लेकिन आपको अपने आवेश को, क्रोध को नियंत्रण में रखना है। मर्द वो नहीं है जो कि अपनी ताकत को जो निर्बल हैं, जो आपके अधीन है, उन पर बताए। मर्द वो है जो कि जितना भी परिस्थिति खराब हो फिर भी अपना संयम बनाए रखे, उसको मर्द कहा जाता है। उसे वास्तव में मर्दानगी कहा जाता है। मर्दानगी का अर्थ यहाँ बाहें चढ़ाने से नहीं है। मैंने बहुत बहुत बड़ी बात कही है, उसको आपने बहुत व्यापक रूप में, बहुत डीप स्ट्रेंथ में समझना जरूरी है। ये ध्यान रखने की बात है कि मैंने जो मर्दानगी शब्द बोला है वो आप बहुत ध्यान से समझिएगा। आइए अब बात करते हैं एजुकेशन की। तो एजुकेशन में जो भी जो भी स्टूडेंट जो भी स्टूडेंट कॉमर्स के हैं, मैथमेटिक्स के हैं, इकोनॉमिक्स के हैं, उन लोगों को टाइम पीरियड बहुत अच्छा आने वाला है। सिर्फ और सिर्फ टेन सितंबर तक का उनको ध्यान रखना है। और जो परिस्थिति अभी चल रही है, स्टार्टिंग में जो स्थिति चल रही है वो स्थिति भी खराब नहीं है, क्योंकि बुध त्रिकोण का मालिक होकर के केंद्र में बैठा हुआ, उस स्थिति को राजयोग कहा जाता है। बुध और शुक्र एक साथ में विराजमान है, वो भी आदमी को लॉजिकल बनाते हैं, वो भी आदमी को बुद्धिमान बनाते हैं, जिज्ञासु बनाते हैं, वो भी आदमी को प्रैक्टिकल भी ज्ञान देते हैं। बुध तर्क का है और शुक्र छुपी हुई चीज़ों का है, तो जो कुछ भी हम ढूंढ पा सकें अपने सब्जेक्ट में से, वो सब कुछ एक स्टूडेंट के लिए बहुत ज़रूरी होता है, विद्यार्थी के लिए बहुत ज़रूरी है, और ये एक अच्छी बात है। तो यह जो ज्ञान में वृद्धि होगी आपको उसका फ़ायदा मिलेगा एग्जामिनेशन में, इंटरव्यू में, कोई ना कोई कंपटीशन के एग्जाम में। तो साथ ही साथ जो साइंस के स्टूडेंट हैं वो ज़रूर सावधानी ज़्यादा रखेंगे, क्योंकि यहाँ पर शनि की सीधी दृष्टि कुंडली में फिफ्थ हाउस पर है और शनि इस समय राशि से एट्थ हाउस में है जो कि पीड़ित है। 18 सितंबर से कुछ राहत जरूर दे देगा, क्योंकि वो अगली राशि की ओर देखते हुए आगे विचरण करेगा। लेकिन जिन लोगों को शनि की साढ़े साती के सिर्फ लास्ट के 200 दिन हैं, उन लोगों को बहुत ज़्यादा सावधानी रखने की ज़रूरत है, क्योंकि शनि की साढ़े साती के लास्ट के छः माह सबसे ज़्यादा टिपिकल होते हैं, सबसे ज़्यादा प्रताड़ित करने वाले होते हैं। और यूँ भी प्रैक्टिकल में आप देख लीजिए, कोई भी बिजनेसमैन है उसको ज्यों-ज्यों 31 मार्च पास में आएगी उसको उतना ही उतावलापन आप उसके अंदर देखेंगे, कोई भी एडजस्टमेंट करने के लिए, बिजनेस करने के लिए, टारगेट पूरा करने के लिए, क्योंकि उसको डेट मालूम है कि इस डेट तक ही उसे सब कुछ, जो कुछ भी देना है, वो जो कुछ भी लेना है, वो सब कुछ करना पड़ेगा। तो शनि के लिए भी डेट आ चुकी है 24 जनवरी 2020। तो जिस राशि के लिए वो पीड़ित कर रहा है, जिस राशि के लिए उसका काम है कि उसको सच्चाई का ज्ञान कराना, उसको जो कुछ भी भुगतना है, क्योंकि जो कुछ आपने किया है उसी का फल आप भुगतोगे।
शनि न्याय का अधिपति है, जो कुछ फैसला है वो यही होगा। इसलिए शनि के बारे में कहावत है कि उसके लास्ट के 200 दिन आपको बहुत केयरफुल, बहुत ध्यान से गुजारने चाहिए। इसलिए जिन लोगों को शनि की साढ़े साती है उन लोगों को मैं स्पेशली विशेष रूप से वार्न कर रहा हूं कि वो अपने आप को बहुत कंट्रोल में रखें, जो कुछ भी लीगल है उस चीज़ पे चलें और अपने हिसाब किताब के पेपर बहुत सही रखें। कोई कोर्ट कचहरी के मामला यदि अपने आप ना उलझें। एजुकेशन में स्थिति अच्छी है। जो भी VRASH rashi के व्यक्ति हैं, जो भी VRASH rashi के स्टूडेंट हैं, उन लोगों को मैं स्पेशली जो इकोनॉमिक्स के हैं, कॉमर्स के हैं, मार्केटिंग से रिलेटेड जो कुछ भी है, उन लोगों को बधाई दे सकता हूं कि उनका बहुत अच्छा टाइम पीरियड है और आगे आने वाला टाइम पीरियड और ज़्यादा बेटर है। तो मस्ट बी कॉन्फिडेंट, जो कुछ भी करना है वो बहुत अच्छे ढंग से करना है और कॉन्फिडेंस के साथ में करेंगे तो जीत आपकी होगी। अब बात करते हैं हेल्थ की। जान है तो जहान है, हेल्थ is wealth, ये सब कुछ बोला जाता है। लेकिन सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड कुंडली में 9 सितंबर को नीच राशि में होने जा रहा है। एक दिन के बाद में बुध वहां आ जाएंगे, उसकी नेगेटिविटी को कंट्रोल कर लेंगे, लेकिन जो ग्रह नीच राशि का वो तो नीच राशि का ही रहेगा। कोई भी अगर समाज कंटक व्यक्ति है, मान लीजिए कोई गुंडा तत्व है, उसको कितना भी आप सुधार दीजिए वो एक सेकंड में वापस अपनी उसी फॉर्म में आ सकता है। तो यहाँ पर सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड शुक्र है, वो नीच राशि होने जा रहा है, नेगेटिव होने जा रहे हैं। तो आपने स्वास्थ्य को लेकर के बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। जो कुछ भी स्वास्थ्य से संबंधित समस्याएं हो सकती है वो इस समय में औरतों को ज़्यादा हो सकती है, क्योंकि लग्न का अर्थात आपकी राशि का स्वामी भी शुक्र है जो कि फीमेल का प्रतीक है, और कुंडली में सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड वो भी शुक्र है, वो भी फीमेल का प्रतीक है। अर्थात औरतों को अर्थात स्त्री जातकों को, फीमेल्स को इस समय काल में हेल्थ प्रॉब्लम ज़्यादा हो सकती है। सिक्स्थ हाउस स्टमक का भी है, पेट का भी है, सिक्स्थ हाउस एबनॉर्मल पार्ट का भी है। सिक्स्थ हाउस का मतलब ही यही है कि जो कुछ भी रोग है वो अपनी स्थिति दर्शाए। तो सिक्स हाउस को आप इंटेस्टाइन से रिलेटेड, पेट से रिलेटेड, पेनक्रियास से रिलेटेड, पाचन तंत्रों से रिलेटेड देख सकते हैं, जोड़ सकते हैं, उन पर आप विशेष ध्यान देंगे। यदि किन्हीं व्यक्तियों को स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा परेशान करती है तो उन लोगों को इस समय ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि एक्ने, पिंपल्स, जो कुछ भी झाइयाँ हैं, जो कुछ भी ठीक सर्कल से ठीक आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स आ जाते हैं, वो जो समस्याएं वो इस समय ज़्यादा बढ़ सकती है। और जिन लोगों को ल्यूकोडर्मा है, जिन लोगों को सॉरी वाइट जो पैचेस आ जाते हैं, उनसे संबंधित जिन लोगों को समस्याएं, वो लोग और ज़्यादा ख्याल रखें और ज़्यादा ध्यान रखें कि ये टाइम पीरियड इन समस्याओं को बढ़ा सकता है। अब अब बात करते हैं दाम्पत्य सुख की।
बृहस्पति दाम्पत्य सुख का कारक है, गृहस्थ सुख का कारक है। जब शादी की बात उठती है तो सबसे पहले बृहस्पति को ही देखा जाता है और एक स्त्री जातक के लिए बृहस्पति बहुत इंपॉर्टेंट है। जब शादी की बात आती है, किसी की शादी नहीं हो रही होती है, तो कोई भी ज्योतिषी एक स्त्री की कुंडली में सबसे पहले बृहस्पति की पोजीशन चेक करेगा और एक पुरुष की कुंडली में शुक्र की पोजीशन चेक करेगा। तो शादी के मंडप तक जाने का काम बृहस्पति करेगा। आपकी मेंटल स्ट्रेंथ को शादी करनी है या नहीं करनी है, इसी व्यक्ति से करनी है, इसी लड़की से करनी है, ये कुछ भी सेटिंग, ये कुछ भी सेटअप बृहस्पति ही करेगा। क्योंकि जब तक मानसिक स्थिति आपकी दृढ़ नहीं होगी, जब तक आप कंफर्म नहीं करेंगे, जब तक आप कोई चीज़ का डिसीजन नहीं ले लेंगे, तब शादी के मंडप तक कैसे पहुंचेंगे। तो बृहस्पति सेवंथ हाउस में रह करके जहाँ जहाँ देखता है, आपकी एप्रिसिएशन को देखता है, अर्थात लाभ को देखता है, आपके लग्न को देखता है, राशि को देखता है और पराक्रम को देखता है। तो बृहस्पति सेवंथ हाउस में होने से अच्छे गृहस्थ सुख की कल्पना की जा सकती है। लेकिन मंगल की दृष्टि है, इसलिए ध्यान रखिएगा कि यदा कदा उफान जरूर आएगा जिंदगी में, शांत रहती हुई जिंदगी में अचानक से, जिसे एक सिंपल भाषा में बोलते हैं चाय के प्याले का तूफान, वो जरूर देखने को मिलेगा। इसलिए सिंपल सी एक ही बात है, ठीक, जब भी ऐसी सिचुएशन होती है एक ही प्रिंसिपल काम काम करता है। और मैंने हमेशा हर जो हर जो हस्बैंड वाइफ मेरे सामने लड़ते झगड़ते आते हैं और मेरे सामने ही लड़ते भी रहते हैं, ऐसा नहीं है कि कोई पंडित जी को देख करके चुप रह जाते हैं, ऐसा भी नहीं होता है, वो आमने सामने ही लड़ते भी रहते हैं। तो मैं उनको बोलता हूँ कि सोमवार, बुधवार, शुक्रवार आप ले लीजिए और हस्बैंड को बोलता हूँ मंगलवार, गुरुवार, शनिवार आप ले लीजिए। संडे को कोई लड़ाई झगड़ा मत करिए, संडे को छुट्टी रखिए। जिस दिन आपकी बारी आती है आपके हस्बैंड जवाब नहीं देंगे और हस्बैंड की बारी आएगी तो वाइफ जवाब नहीं देगी, वो जवाब चौबीस घंटे के बाद ही देगी। तो अच्छे से अच्छा लड़ाई झगड़ा हो, होता है ना, वो भी 24 घंटे में शांत हो जाता है। तो एक मेथड अपना करके देख लीजिए, कभी कभी मेरी सलाह भी मान लीजिए। तो गृहस्थ सुख वास्तव में इस समय अच्छा मिलेगा। मंगल जब चेंज हो जाएगा 24 सितंबर को, वहां से और इंप्रूवमेंट आएगी। जो चाय के प्याले वाला तूफान है वो शंका भी नहीं रहेगी। तो बृहस्पति यहाँ पर अच्छा है। जिन लोगों को संतान की कामना है उन लोगों के लिए भी अच्छा समय है, और जिन लोगों का विवाह नहीं हुआ है, जो एक अच्छा जीवन साथी खोज रहे हैं, ये जो 5 नवंबर तक का समय है वो आपके शादी ब्याह को फिक्स कर सकता है। शादी की डेट निकल सकती है, आप खुश हो सकते हैं, प्रसन्न हो सकते हैं। आपकी जो भी दिमाग में आइडियाज़ था वो आइडिया आपको क्रिएशन में आते हुए दिखाई देंगे, अर्थात जो शादी की कल्पना की थी वो हकीकत में आपके सामने आएंगी। अब बात करते हैं कैरियर की, अर्थात जो आप काम धंधा करते हैं, चाहे जॉब करते हैं चाहे बिजनेस करते हैं। आपकी राशि से टेंथ हाउस का स्वामी शनि है, शनि का ढैया चल रहा है। 26 जनवरी 2017 से 20 जून 2017 तक एंड अगेन 26 अक्टूबर 2017 से 24 जनवरी 2020 तक शनि धनु राशि में ही रहेंगे। 18 सितंबर 2019 को वो मार्गी होने जा रहे हैं, इसलिए अकस्मात जो आपके साथ में घटनाएं घटी है, क्योंकि एट्थ हाउस अकस्मात घटनाओं को घटाने का है, तो एट्थ हाउस में यही होता है, एक्सीडेंट एट्थ हाउस से देखे जाते हैं। अचानक जो भी होता है वो एट्थ हाउस से देखा जाता है। जो विदेश यात्राएं वो भी एट्थ हाउस से देखी जाती है। और जो भी आपकी समझदारी है, जिसको कॉमन सेंस वर्ड काम में लेते हैं, वो भी एट्थ हाउस से ही देखा जाता है कि जब भी विपरीत परिस्थितियां आएगी, आपका दिमाग जो आपने पढ़ा है वो काम नहीं आएगा, आपका काम आएगा समझदारी। समझदारी के लिए भी एट्थ हाउस है। तो शनि एट्थ हाउस में रह करके सिर्फ और सिर्फ मेंटल हैरेसमेंट कर सकता है, काम धंधे में परेशानियां दे सकता है और साथ ही साथ बुद्धि को भी पीड़ित कर सकता है। तो जिसकी बुद्धि काम नहीं करेगी, जो अपने कैरियर में परेशान रहेगा और जो सेकंड हाउस अर्थात अपने खानदान से परेशान रहेगा, पैसों से परेशान रहेगा, अपनी वेल्थ को खोने लग जाएगा, जो पैसा उसने इकट्ठा किया है वो पैसा ही खर्च कर करके अपना काम चलाएगा, तो उस व्यक्ति का टाइम कैसे अच्छा कहा जा सकता है। तो ये समय आप देख रहे हैं और समय आप भुगत रहे हैं, और जो भुगत रहा है उसको ही पता है कि समय उसके लिए कितना खराब है। लेकिन कोई परिस्थिति परमानेंट नहीं होती है, ये स्थिति टेम्परेरी है और टेम्परेरी टाइम पीरियड निकल जाएगा। देखते ही देखते आपने अगर ढाई साल निकाल दिए, पौने तीन साल निकाल दिए, तो ये भी लास्ट का ही टाइम पीरियड है, तीन चार महीने बचे हुए हैं, इससे परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये दिन बहुत जल्दी निकलने वाले हैं, ये संकट बहुत जल्दी आपका पार होने वाला है और वापस एक परफेक्ट मैन, न्यू मैन, आप शाइनिंग स्टार के रूप में सामने आने वाले हो। और शनि हमेशा व्यक्ति को मैच्योर्ड करके जाता है, अपना कौन पराया कौन ये आपको समझ में आ चुका है। आप में कितना पेशेंस है, कितनी स्ट्रेंथ है, कितना बूस्टअप है, कितनी नॉलेज आपकी बड़ी है, क्योंकि अच्छे से अच्छा व्यक्ति भी ठोकर खा खा करके बहुत मैच्योर्ड हो जाता है, समझदार हो जाता है। आप भी समझदार हो चुके हैं, इसलिए आपको बधाई। इसलिए टेंथ हाउस के लिए मैं यही बोल सकता हूं कि 18 सितंबर के बाद में जो भी आपके काम में रुकावटें हैं वो रुकावटें आपकी दूर होगी। 24 सितंबर को जो ही मंगल राशि बदलेगा वहां से और इंप्रूवमेंट आएगी और स्थिति सुधरेगी, क्योंकि मंगल अभी अपनी सातवीं दृष्टि से कुंडली के टेंथ हाउस को देखता है। शनि और मंगल शत्रुवत है, इसलिए वो एक दूसरे का अच्छा नहीं कर सकते। और मंगल की सातवीं दृष्टि की अगर बात की जाए तो वो सीधी टेंथ हाउस पे आकर के आपके काम में, आपके बिजनेस में एक प्रकार से एनवायरनमेंट को नेगेटिविटी को ले जा सकती है, खराब कर सकती है, कानाफूसी वाले काम कर सकती है, चुगलबाजी वाली स्थितियां सामने आ सकती है। लेकिन फिर भी आपका काम चलेगा, फिर भी आपका बिजनेस में इंप्रूवमेंट आएगी, स्टेप बाय स्टेप आप आगे बढ़ेंगे। लेकिन ये जो अंतिम समय शनि की शनि की ढैया का, उसको बहुत सावधानी से आपने पार करना है। और शनि के जितने उपाय कर सकते हैं उतने उपाय करिए, उतने उपाय जानिए, उतने उपाय करने की कोशिश कीजिए। और जहाँ तक हो सके कम से कम काला रंग का कपड़ा तो मत पहनिए। तो जो भी जॉब में है उन लोगों के लिए भी सावधानी का समय है, और जो बिजनेस में है उन लोगों के लिए भी सावधानी का समय है। और स्पेशली वो व्यक्ति जो metal, medicine, chemical, petroleum product, scrap, Automobile sector, space spare parts का सेक्टर, कोई इनको लॉजिस्टिक्स से रिलेटेड, कोई इनको ऐसा बिजनेस कर रहे हैं जो ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड है, या कोई इनको ऐसी चीज़ जो मशीनरी से रिलेटेड है, कमीशन एंड ब्रोकरेज से रिलेटेड है, एजेंसी बिजनेस से रिलेटेड है, शनि से रिलेटेड जो भी बिजनेस करते हैं उन लोगों को बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना चाहिए, बहुत ज़्यादा सावधान रहना चाहिए। आइए अब बात करते हैं अंत में ट्रैवलिंग की। तो जहाँ तक संभव हो ट्रैवलिंग ना करें तो अच्छा है, और यदि ट्रैवलिंग करते हैं तो कम से कम हनुमान जी की पूजा आराधना करते हुए जाएं और अपने साथ में हमेशा छोटी सी हनुमान जो चालीसा होती है, बजरंग बाण होती है, वो ज़रूर रखें। जब भी संकट आए ज़रूर उसका पाठ करें। आइए अब बात करते हैं उपायों की। वृष राशि से संबंधित राशिफल में जो भी मैंने समस्याएं बतलाई है, ठीक, वो समस्याएं घर परिवार से संबंधित है, वो समस्याएं कैरियर से रिलेटेड है और वो समस्याएं हेल्थ से रिलेटेड है। तो सबसे पहले लेते हैं घर परिवार की। तो वृष राशि वाले व्यक्तियों को शुक्र की अर्थात देवी की पूजा उपासना करना सबसे सर्वश्रेष्ठ है और इसके लिए आप रोजाना नियम बना लें कि देवी कवच का पाठ करना ही करना है। अतः जो भी पूजा पाठ करते हैं, जिनको पूजा पाठ का समय नहीं मिलता है उनको तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन जिनको पूजा पाठ का समय मिल जाता है और जो दैनिक नियम अपनाते हैं वो अपने जीवन में ठीक मॉर्निंग में, इवनिंग में, दोपहर को जब भी उनको समय मिलता है, जब भी वो अपनी शिफ्ट से घर वापस आते हैं, घर से जाते हैं, उस समय जब भी समय मिल पाता है, देवी कवच का दुर्गा सप्तशती में स्टार्टिंग में एक देवी कवच है, उसका पाठ आपने करना है। ये नियम आपने बना लेना है। जो व्यक्ति सितंबर माह में अपने घर परिवार की समस्याओं से सम ठीक प्रॉब्लम में आएंगे, उन व्यक्तियों को रोजाना सूर्य को अर्घ देना है। ठीक है, सूर्य के अर्घ कैसे देना है? तांबे का लोटा होना चाहिए, उसमें जल भरना है, उसमें थोड़ा का थोड़ा सा कुमकुम डालना है, ठीक, थोड़ा सा गुड़ डालना है, और यदि लाल पुष्प मिल जाए, गुलाब का पुष्प मिल जाए या गुड़हल का पुष्प मिल जाए, वो डाल करके सूर्य मंत्र अर्थात ओम घृणी सूर्याय नमः, इस मंत्र के साथ में सूर्य को अर्घ देना है। एक विशेष उपाय इसमें और भी है। यदि आप शत्रुओं से परेशान हैं, आपको जो शत्रु परेशान कर रहे हैं उनके लिए आप साबुत लाल मिर्च होती है, उसको जब तोड़ते हैं तो उसमें से बीज निकलते हैं, वो बीज इस पानी में अर्थात सूर्य को जो अर्घ देखते हैं उसमें ये बीज डाल दें तो ये शत्रुओं का शमन भी होता है, शत्रुओं से शांति भी मिलती है। ये भी एक उपाय हमारे शास्त्रों में वर्णित है। तो घर परिवार के लिए सुख शांति के लिए आपने सूर्य की आराधना करनी है और जो भी व्यक्ति वृष राशि के हैं वो अपनी राशि के उपाय निरंतर करते रहें। अतः शुक्र से संबंधित, ठीक, शुक्र से संबंधित क्या उपाय हो सकते हैं? हर शुक्रवार को शाम के समय सफ़ेद मीठी वस्तुओं का दान देना है, दुर्गा की पूजा उपासना करनी है। जहाँ तक हो सके शाम के समय आपने लक्ष्मी जी को सफ़ेद पुष्प चढ़ाने हैं, ठीक, इत्र, गुलाब का इत्र अगर हो जाता है तो लक्ष्मी जी को चढ़ाना है। अब बात करते हैं स्वास्थ्य की। तो इस माह में स्वास्थ्य से संबंधित जो समस्याएं होंगी उनके लिए आपने शुक्र के ही उपाय करने हैं। आपकी राशि का अधिपति भी शुक्र है और शुक्र के ही उपाय करेंगे, अर्थात हर शुक्रवार की शाम के समय सफ़ेद मीठी वस्तुओं का दान देंगे, दुर्गा का पूजा उपासना करेंगे। कोई दुर्गा की स्तुति अगर आपको याद है तो आप वो कर सकते हैं। अब बात करते हैं कैरियर की। तो कुंडली में कैरियर का अधिपति शनि है, शनि का ढैया आपको चल रहा है। ऐसी स्थिति में आप शनि के उपाय करके राहत प्राप्त कर सकते हैं। शनि से संबंधित क्या उपाय हो सकते हैं? हर शनिवार को काली रंग की वस्तुओं का दान करना है, शनि स्तोत्र का पाठ करना है और इसमें भी दशरथ रचित शनि स्तोत्र सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, सबसे ज़्यादा बलशाली है, उसका पाठ करना है। ठीक, शाम के समय ठीक जब भी आप शनि मंदिर वहाँ पे जाके दर्शन कर पाएँ तो शनि मंदिर के बाहर ही या शिव जी के मंदिर के बाहर ही आग धतूरे के पुष्प जो होते हैं, सफ़ेद कलर के पुष्प होते हैं, पर्पल कलर के पुष्प होते हैं, मुड़े हुए से रहते हैं, उनको आग के पुष्प कहा जाता है, उनकी माला मिलती है, वो लेकर के शनि भगवान को अर्पित करें। ठीक, शनि मंदिर के बाहर जो भी लोग खड़े रहते हैं, दान लेने के लिए खड़े रहते हैं, उनको आप ऐसी चीज़ों का दान करें जिसमें तेल हो, जिसमें उड़द की दाल हो, चाहे दाल के बड़े हो सकते हैं, चाहे बटाटा वड़ा हो सकता है, कोई भी नमकीन हो सकता है, कोई भी खाने की वस्तु हो सकती है जिसके अंदर तेल हो, जिसके अंदर बेसन हो, जिसके अंदर उड़द की दाल का हो, तो वो दान करके भी आप राहत प्राप्त कर सकते हैं। तो ये थे उपाय VRASH rashi के लिए सितंबर माह के लिए। तो ये था राशिफल September- 2019 का। आशा है आप इस राशिफल से लाभ लेंगे और आपकी जीवन हमारे इस राशिफल के माध्यम से आपके लिए एक अच्छा माह साबित होगा, आपका मार्ग प्रशस्त होगा, आपको जो भी संकट आए उसमें से आप आराम से निकल जाएं। ऐसी शुभकामनाओं के साथ में स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, अपने बच्चों का, अपने माँ बाप का और अपने वातावरण का ख्याल रखिए। नमस्कार, जय हिंद।